तो वहीं चूरू के सरदार शहर के अंदर तहसील क्षेत्र में बढ़ते डेंगू के प्रकोप के साथ ही जैसे जैसे अस्पताल के अंदर डेंगू के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे अस्पताल की व्यवस्था भी चरमराती हुई नजर आ रही है। तहसील का एकमात्र सबसे बड़ा राजकीय अस्पताल में ना तो मरीजों के लिए दवा है और ना ही डेंगू मरीजों के लिए ग्लूकोज की बोतलें हैं। ऐसे में यहाँ पर आने वाले मरीजों के आज आंसू ही निकल आए। रोते हुए बताया कि डॉक्टर द्वारा ना तो दवाई दी जा रही है, ना ही ग्लूकोज की बोतलें दी जा रही है। ऐसे में हमें भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही साथ अस्पताल में जितनी भी जांचें हैं वे सब बाहर से ही करानी पड़ रही है। इसके लिए उन्हें जांच के 600 से 800 रुपये तक चुकाने पड़ रहे हैं। इस दौरान अस्पताल के अंदर ही सफाई व्यवस्था भी चरमराती हुई नजर आ रही है। अस्पताल के अंदर जगह जगह गंदगी का आलम नजर आ रहा है, जिससे अस्पताल की व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। वहीं ग्लूकोज की कमी को अस्पताल के प्रभारी ने भी स्वीकारा है कि अस्पताल में ग्लूकोज की कुछ कमी है, लेकिन जल्द ही इसे सुधार लिया जाएगा। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि एक और डेंगू का प्रकोप है तो वहीं तहसील क्षेत्र में पड़ रहे ऐसे में प्रशासन को इस गंभीरता से लेना चाहिए और इसका ध्यान भी रखना चाहिए, व्यवस्थाओं को सुधारना भी चाहिए, ताकि अपना इलाज कराने आने वाले तहसील क्षेत्र के 210 गांव के लोगों को भारी परेशानी का सामना नहीं करना पड़े।
समस्या है कि मेरे बीपी 92 आ रहे हैं, 115 बीपी 92 115 हो रही है। मेरे को बाबू जी ने यहाँ भर्ती की पर्ची बना दी है, पर यहाँ बोल रहे हैं नहीं तो हमारे पास ग्लूकोज है न कोई और है, कोई कोई भी ग्लूकोज की व्यवस्था नहीं की जा रही है। हालत जनता की खराब हो रही है। आज 210 गांव की तहसील गई है, जनता परेशान हो रही है, कभी ग्लूकोज की व्यवस्था भी नहीं है। आज से एक दिन पहले मैंने सीबीसी की रिपोर्ट के लिए मैंने सुगम्य पेट्रोल में लगाई थी, तो एक दिन में सीबीसी की रिपोर्ट आ गई। क्यों हुई वो व्यवस्था? एक दिन में सीबीसी की व्यवस्था हो गई। ये सारा धड़ल्ला हो रहा है, सारा धड़ल्ला हो रहा है, पूरा जनता बिल्कुल परेशान हो रही है। जनता क्या करे, बाहर से दवाई लानी पड़ती है, जांचें भी सारी बाहर से करवानी पड़ती है। आज मेरे खुद भी आ गई है, मैंने जनता के लिए सारे सारे हर बार करता रहता हूँ। आज मेरे खुद की भी हालत ये है कि मेरे को भर्ती करने के लिए भी है ना, इनके पास ग्लूकोज नहीं है और नहीं आम जनता के तो क्या है साहब।
इस समय बड़ी संख्या में डेंगू के अलावा अन्य मौसमी बीमारियों के रोगी आ रहे हैं, जिस कारण अस्पताल पर काफ़ी कार्यभार है। फिर भी हमने प्रयास करके अतिरिक्त बेड की व्यवस्था की है और कुछ बेड हमें गैलरी में भी लगाने पड़े हैं। इस समय हमारे MRS पर भी बजट की थोड़ी समस्या है, जिसके लिए हमने उच्च अधिकारियों को अवगत कराया है तथा अधिक बजट प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं।
सर, डेंगू के जो मरीज आ रहे हैं उनकी अमूमन उम्र कितनी उम्र के मरीज आ रहे हैं?
इसमें प्राय सभी एज ग्रुप इन्वॉल्व होते हैं। डेंगू ऐसी बीमारी है जिसमें सभी प्रकार के एज ग्रुप इन्वॉल्व होते हैं।
सर, कुछ आरोप इस प्रकार के लग रहे हैं कि अस्पताल में दवाइयों का स्टॉकेज भी खत्म हो गया है, लोगों को दवाएं नहीं मिल रही है।
नहीं, यथासंभव दवाइयाँ उपलब्ध कराई जा रही है। जिन चीज़ों की कमी है उसके लिए शीघ्र ही प्रयास करा जा रहा है।
और सर कुछ लोग कह रहे हैं कि हमें ग्लूकोज की बोतलें भी नहीं मिली है, वो कुछ शॉर्टेज है क्या सर?
हाँ, इसमें कुछ शॉर्टेज की खबरें आई है तो इसको शीघ्र ही पूर्ति की जाएगी। तो जैसा मैंने बताया कि ये काफ़ी बड़ी समस्या MRS में बजट की आ रही है, तो वो इसमें अधिक बजट लाने का प्रयास किया जा रहा है।
सर मैं आज सुबह से आया हूँ सर। अभी मैं सर 1 घंटे 2 घंटे से मेरे को सर इलाज हुआ है। अब वो बोल रहे हैं कि इधर कोई चीज़ हमारे पास सुविधा नहीं है, आपको जो सुविधा चाहिए बाहर से आपको करवाना पड़ेगा, इसमें कोई सुविधा नहीं है। आपको ज़्यादा बात करनी है तो आप भंवरलाल जी से बात करो जाके। और सर मैं एक पर्ची ले, उसमें कुछ नहीं है, ये बोल रेफर कार्ड बना देता हूँ। कल इस बच्चे का सर एग्ज़ाम है, तो ये बोल रहे हैं अभी कोई सुविधा नहीं है, आपसे हमारे से ज़्यादा बात करनी नहीं है, यहाँ पे आपको जो भी करना है बाहर जाइए बात करो।
कोई दवाएं वगैरह कहाँ के लिखी है?
दवाई सर बाहर से, सब बाहर से दवाई लिखी है सर,
तो बात जानते हैं
जाँचें सब मैं बाहर से करवा के लाया हूँ। 1000 रुपये लेके आया हूँ सर, ये 700 रुपये जाँच हो, 750 जाँच कर दिया सर। अब ये बोल रहे 1000 रुपये इसमें दवाई और है सर, और इस बच्चे को कल हमारे ले जाना है, इतना पैसा हमारे पास है नहीं। और यहाँ पे कोई सुनने वाला बोलने वाला नहीं है। कोई बोलते राजेश गुप्ता से बात बोलो, कोई इंचार्ज से बात करो, कोई किसी से बात करो, कोई यहाँ पे आने के लिए तैयार नहीं है। सबको कॉल किया जा रहा है, कोई कॉल नहीं उठा रहा है। यहाँ पे ग्लूकोज की बोतल, पाइप, सिरिंज कुछ नहीं है सर इनके पास, एक टिक्का भी नहीं है इनके पास 20 रुपये का लगाने का।
ग्लूकोज की बोतल भी नहीं मिली आपको?
और ये लोग बोल रहे हैं बाहर जाओ तो सर इसको मतलब या तो इसको लोग लगा के बंद कर देना चाहिए, तो किसी मतलब आदमी मरीज़ है यहाँ पे, मरे नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है कोई मरीज़ की, कोई सर यहाँ पे बोलने वाला नहीं है। कोई भी इतना मतलब मीडिया वाले भी इतने सब कुछ कर रहे हैं, उसके बावजूद भी कोई सुविधा नहीं है सर 1% भी इसकी। तो इससे अच्छा है सर हमारे इससे या तो इसको लॉक लगा दो तो यहाँ पे आगे कोई दिक्कत नहीं है। आज 210 गाँव से सब मरीज़ आ रहे हैं, कोई 50 किलोमीटर से, कोई 40 किलोमीटर से, सब अपने अपने बच्चों को कंधा लेके फिर रहे हैं। इतने मतलब इंचार्ज है, इतने बच्चों के ऊपर सिर्फ 5 इंसान लगे हुए हैं। ग्लूकोज लगाने वाला भी कोई नहीं है, पाइप की बंद करने वाला, चालू करने वाला यहाँ पे कोई नहीं है। ये स्थिति है सर। हमारा निवेदन है सर, मैं सरदार से महेंद्र सैनी हूँ सर, मेरा निवेदन है कि आप जल्दी से जल्दी कार्रवाई करें, चाहे वो कोई भी हो सर। ये कोई बात नहीं है कोई बीजेपी या कोई मतलब कांग्रेस की कोई बात नहीं है। मतलब यहाँ पे अगर आके आप कोई भी इंचार्ज हो, चाहे आप राजकरण जी हो, चाहे आप कोई भी हो, यहाँ पे आके हमारा निवेदन हाथ जोड़ के कि आप एक बार यहाँ पे आके व्यवस्था को संभालें।